फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस हम लोगों को स्केल की हेल्प से एक लाइन ड्रॉ करना है। लाइन ड्रॉ हम लोगों को करना है 14 सेंटीमीटर का। मैं आपको मेजरमेंट बताता जा रहा हूँ, आप लोग बहुत केयरफुली लिसन कीजिए। यहाँ पर आपको वही मेजरमेंट को फॉलो करते हुए स्टेप बाय स्टेप ड्रॉ करना है। सिंपली आप लोग 14 सेंटीमीटर का देखिए, यहाँ पर 14 सेंटीमीटर का मैंने यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लिया है। फिर उसके बाद आप लोगों को इसके यहाँ पर पैरेलल पे यहाँ पर एज अ विथ आप लोगों को 2 सेंटीमीटर का एक और लाइन ड्रॉ करना है। अब आप लोगों को सेम मैनर में एक रेक्टेंगल बना लेना जिसकी लेंथ होगी 14 सेंटीमीटर और विथ होगी 2 सेंटीमीटर। ये हम लोग इसलिए ड्रॉ कर रहे हैं ताकि हम लोग इसके अंदर ही हम लोग अपने diagram को ड्रॉ करना ताकि प्रॉपर शेप आए, थोड़ा भी टेढ़ा ना हो diagram. इसीलिए हम लोग इसकी आउटर शेप हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। अब हम लोग इतना ड्रॉ करने के बाद इसे लाइटली इरेज कर लेंगे। इतना इरेज करना है कि आपको सिर्फ शो हो, इसके अंदर आपको क्योंकि diagram ड्रॉ करना है। तो मैं इसे लाइटली इरेज कर देता हूँ, थोड़ा सेंटर में भी कर देता हूँ इसे। तो देखिए कुछ इस तरह से मैंने इरेज कर लिया, शायद ही आपको ये विजिबल हो रहा हो, मैंने कम इरेज किया है। अब आप लोगों को इसके अंदर ड्रॉ करना है diagram को। स्टार्ट हम लोग थोड़ा अपर पार्ट से करेंगे ऊपर से, और आप लोगों को ध्यान रखना है स्ट्रेट ड्रॉ नहीं करना, थोड़ा कर्व के साथ इसे ड्रॉ करना है, फोल्ड्स के साथ। हैंड को थोड़ा फ्री रखते हुए आपको कर्व्स रखते जाने हैं और नीचे की तरफ ले जाके वापस से जैसे हमने ऊपर फोल्ड किया था यू टर्न, वैसे यू करते हुए ऊपर ज्वाइन कर देना है। दोनों एंड्स थोड़े से थिन रहेंगे और बीच में ब्रॉड रहेगा। आपको कुछ इस तरह से ड्रॉ करना है। गाइज हम लोगों ने ये ड्रॉ कर लिया है। अब आप लोगों को इसे ड्रॉ करने के बाद आप चाहें तो और अच्छे से आउटर बॉक्स को इरेज कर सकते हैं, नहीं तो आप सिंपली अब इसके अंदर एक और लेयर ड्रॉ करनी होगी। आपको ध्यान रखना है दोनों लेयर एक दूसरे से इंटरसेक्ट ना हो, मतलब टच ना हो जाए। आपको बिल्कुल केयरफुली एक इनके अंदर एक और लेयर ड्रॉ करनी है ताकि सेकंड लेयर ड्रॉ हो जाए। तो गाइज मैं आप जैसे ड्रॉ करता जा रहा हूँ, आप मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाइए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बगल वाले बेल आइकन को भी टर्न ऑन कर लीजिएगा। और गाइज अगर आप लोगों को किसी और diagram में problem हो तो आप मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा, और आप इस diagram को किसके लिए होमवर्क या प्रोजेक्ट किसके लिए देख रहे हैं तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पर हम लोग इसे ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई इसकी आउटर लेयर, यहाँ से हम ज्वाइन कर देंगे तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस हम लोग डबल लेयर तो इसकी ड्रॉ कर दी, अब इसके अंदर हमें ड्रॉ करना है थोड़ा सा पार्ट। तो मैं गाइस इसके अंदर ड्रॉ कर देता हूँ। यहाँ पर अंदर कुछ खास नहीं, हमें छोटे छोटे से स्पेयर सर्कल्स ड्रॉ करने हैं, कुछ एक दूसरे से अटैच्ड, जैसे मैंने ये ड्रॉ किया बंच के फॉर्म में, और थोड़े से ऊपर भी अटैच्ड और बाकी अलग अलग हम लोग ड्रॉ करेंगे। तो आप लोग मुझे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाइए। अब हम लोग नीचे भी सेम ड्रॉ कर लेंगे। तो गाइस ये हमने बंच में तो ड्रॉ कर लिया, अब सिंगल सिंगल सर्कल दो तीन हमें ड्रॉ कर देना है, नीचे भी और ऊपर भी, थोड़े दूर दूर गैप देके हमें ऐसे ड्रॉ करने हैं। तो यहाँ पर स्पेस दे देता हूँ, ऊपर भी सेम कर लेते हैं।
तो गाइस कुछ इस तरह से हम लोगों ने इस डायग्राम को ड्रॉ करके कंप्लीट कर लिया कंप्लीट। अब मैं इसकी गाइस फर्दर लेबलिंग आप लोगों को करके नहीं दिखाने वाला हूँ, आप लोग इसे लेबल खुद से मैं चाहता हूँ करें। इसकी मेनली दो से तीन लेबलिंग है, आप लोग खुद से भी कर सकते हैं। अगर आप लोग ना बने तो आप लोग comment box में जरूर बताइएगा, मैं आपको लेबलिंग भी बता दूंगा। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में ना हो तो सब्सक्राइब करने से सफल वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलेगा। और अगर आपको किसी और डायग्राम में problem हो तो आप मुझे comment box में जरूर बताइएगा।